Atiq Ahmed की पूरी कहानी। Atiq Ahmed का जन्म 22 अगस्त उन्नीस सौ बासठ, मृत्यु 15 अप्रैल 2023। उत्तर प्रदेश का कुख्यात माफिया और नेता था। वे समाजवादी पार्टी से सांसद और उत्तर प्रदेश विधानसभा का सदस्य रह चुका था। 15 अप्रैल 2023 को जाँच जाँच के लिए अस्पताल ले जाते समय उसकी व उसके भाई अशरफ की गोली मारकर हत्या कर दी गई। व्यक्तिगत व राजनीतिक जीवन। अतीक का विवाह शाइस्ता परवीन से हुआ। अहमद का पाँच बेटे थे जिनके नाम अली, उमर, अहमद, असद, एहजान और अबाना था। इसमें से एक की वे इलाहाबाद पश्चिम सीट से लगातार पाँच बार विधानसभा का सदस्य चुना गया। 2004-2009 से वे उत्तर प्रदेश के फूलपुर से चौदहवीं लोकसभा के लिए समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार के रूप में चुना गया। उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार तीन के बीच वे सोने लाल पटेल द्वारा स्थापित अपना दल का अध्यक्ष था। Atiq Ahmed विभिन्न आरोपों से बंद बंद रहते हुए जेल से ही कई चुनाव लड़ चुका था। आपराधिक मामले। 15 दिसंबर 2016 को सैम हिगिनबॉटम कृषि प्रौद्योगिकी और विज्ञान विश्वविद्यालय के कर्मचारी पर हमला करने के लिए अतीक को गिरफ्तार किया गया था। उसके बाद उसको 2019 फिर से गिरफ्तारी होने के बाद जेल भी भेजा गया गया था। उमेश पाल हत्याकांड के बाद अहमद का जन्म, अहमद का नाम उससे जोड़ा जा रहा था और गुजरात की साबरमती जेल में बंद अतीक को सुनवाई के लिए प्रयागराज लाया गया था। तेरह अप्रैल दो हज़ार बाईस तेईस को पेशी के लिए आए Atiq Ahmed झांसी में उसके पुत्र असद से इनकाउंटर की खबर मिली। अतीक पर संगीन धाराओं में से सौ से अधिक आपराधिक मामले दर्ज थे। वे जेल के अंदर ही से ही अपनी आपराधिक गतिविधियों को संभाला करता था। उस पर उमेश पाल हत्याकांड से संबंध होने के भी आरोप लगे। अपनी आखिरी हत्याकांड से संबंध होने के बाद आरोप लगे। अपने आखिरी दिनों में उसने आतंकवादी आतंकवादी संगठन लश्कर लश्कर ए तैयबा, आईएसआई और अंडरवर्ल्ड से अपने जुड़े होने की बात पुलिस के सामने कबूल की थी। मौत 15 अप्रैल 2023 को प्रयागराज में अहमद को अदालत द्वारा अनिवार्य चिकित्सा जांच के लिए ले जाते समय अस्पताल के बाहर अतीक और उसके भाई अशरफ अहमद को मीडिया का रूप लेकर आए अपराधी ने सिर में गोली मारी, जिससे उन दोनों की ही वहीं पर मौत हो गई। मीडिया रिपोर्टर के मुताबिक तीनों शूटरों की पहचान लवलेश तिवारी, अरुण मौर्य और सनी सिंह पाल के रूप में हुई है। जय हिंद, जय भारत।